Alpha and beta are the root of the equation x square minus two x plus four is equal to zero. Then आपको बताना है what is the equation जिसके रूट हैं alpha cube by beta square, beta cube by alpha square. अच्छा, इनका प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये क्या आएगा, ये भी α इंटू β आएगा, यानी यहाँ प्लस फोर है तो वहाँ भी प्लस फोर आएगा, पहला ऑप्शन नहीं हो सकता है। आ, फिर मैं देखूंगा कि देखो ये यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है मुझे कि इस इक्वेशन के roots इमेजिनरी हैं, क्योंकि डी डिस्क्रिमिनेंट यहाँ पर नेगेटिव है, डिस्क्रिमिनेंट अगर नेगेटिव है तो roots इमेजिनरी हैं। और यहाँ पर अगर हम निकालते हैं roots को alpha cube by beta square, तो ये roots भी इमेजिनरी आएंगे, यानी हमारी नई इक्वेशन बनेगी उसमें भी roots इमेजिनरी होने चाहिए। यहाँ नहीं है, इसके रियल roots हैं, इसके रियल roots हैं, इसका आंसर होगा सिर्फ तीसरा। ओ my God, ये क्या हुआ, देखो ये वही इक्वेशन उठा के दोबारा लिख दी गई। एनीवेज टेंशन नहीं लेते हैं, समझाता हूँ आपको कि इस पूरे केस में क्या किया है मैंने, कुछ भी नहीं किया है। देखिए पहली चीज़ मैंने ये आइडेंटिफाई करी कि ये जो roots मुझे दिया है alpha cube upon beta square और beta cube upon alpha square, तो यहाँ पर अगर आप दूसरी इक्वेशन का प्रोडक्ट ऑफ roots निकालने जाओगे, प्रोडक्ट ऑफ रूट निकालने जाओगे सर, तो आपको α इंटू β ही मिलेगा, यानी जो इसका प्रोडक्ट ऑफ रूट है वही उस इक्वेशन का भी प्रोडक्ट ऑफ रूट होना चाहिए, जिसको आप बोलते हो सी बाई ए। यानी सब में एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या दिया हुआ है, वन दिया हुआ है, तो ये सारी वैल्यू क्या होगी, four four four, plus four आनी चाहिए। तो तीनों में प्लस फोर आ रहा था, तो यही तीनों में से कोई आंसर होगा, मैंने पहला इसीलिए हटा दिया। उसके बाद देखिए जब मैंने सम ऑफ roots के बारे में सोचा तो मैंने क्या सोचा दिमाग में, देखिए कि सम ऑफ roots अगर मैं निकालने जाऊंगा, और मुझे एक चीज़ मैंने इक्वेशन देखते ही समझ में आ गई थी कि इस इक्वेशन के roots रियल नहीं है। क्यों रियल नहीं है? आप डिस्क्रिमिनेंट के फॉर्म में समझते हो कि b square minus four a c less than zero होगा तो roots रियल नहीं होंगे। यहाँ पर देखो बी स्क्वायर फोर आएगा, minus four into four, negative आ रहा है सर, तो ये इक्वेशन के roots रियल नहीं होंगे, अनरियल roots होंगे, इमेजिनरी roots होंगे। अब आप जब यहाँ आओगे ना, कई बार क्या होता है कि roots अगर इमेजिनरी हैं और उनका स्क्वायर किया जाता है तो वो रियल बन जाते हैं, लेकिन यहाँ देखना, यहाँ क्यूब किया गया है, यहाँ क्या किया गया है, क्यूब किया गया है। अगर क्यूब की टर्म मौजूद हैं, डिनोमिनेटर में स्क्वायर की टर्म्स मौजूद हैं, तो आपको पता है क्या है कि ये इमेजिनरी नेचर जो roots का है ना वो जाएगा नहीं, वो रहेगा, roots इमेजिनरी ही रहेंगे। तो अगर roots इमेजिनरी हैं फाइनल इक्वेशन के भी, तो अब मुझे देखूंगा किस इक्वेशन में मुझे roots इमेजिनरी मिलने वाले हैं, केवल और केवल तीसरे में, क्योंकि यहाँ पर अगर आप b square minus four a c निकालने जाओगे ना सर, बी तो बत्तीस का स्क्वायर है, माइनस फोर ए सी करोगे पॉजिटिव आएगा, यहाँ भी वही होगा, यहाँ भी पॉजिटिव आएगा, रियल roots आ रहे हैं दोनों इक्वेशन के, यानी सिर्फ और सिर्फ तीसरा सही हो सकता है। मुझे नहीं पता बाकी लोग कैसे करते होंगे, वो α की पावर फाइव और β की पावर फाइव के फॉर्म में बना के इसको करेंगे, मुझे पता है, बट ज़रूरत नहीं है सर, देख के मार्क कर सकते हो आप, सेकंड्स में क्वेश्चन हो जाएगा, तो आप ज़्यादा अपना समय क्यों बर्बाद करोगे, है ना, ठीक है।